नमस्कार, मैं Sonali Singh Bhadoriya आपका श्रीमती मोहरी देवी तापड़िया कन्या महाविद्यालय जसवंतगढ़ के यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज हम आपसे एक बार फिर मिल रहे हैं अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाते हुए एक नए टॉपिक के साथ, एक नई बुक के, एक नई शुरुआत के साथ। आज हम आपके सामने बीएससी सेकेंड ईयर की एक नई बुक शुरुआत करने जा रहे हैं। बीएससी फर्स्ट ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं वो अपनी फर्स्ट ईयर की पढ़ाई के साथ-साथ सेकेंड ईयर की पढ़ाई को भी कंटिन्यू कर सकें, इसलिए हमने आज उनके लिए इस टॉपिक को चुना है। अब देखिए, जब आप अपने फर्स्ट, हमने मैथ्स की बुक्स का इंट्रो अपने पीछे वाले टॉपिक्स में, पीछे वाले वीडियो में पढ़ लिया था। आज हम हमारे फर्स्ट पेपर की फर्स्ट बुक जो कि हमारी अमूर्त बीजगणित है, उस अमूर्त बीजगणित के टॉपिक को लेकर के शुरुआत कर रहे हैं। इस टॉपिक को हम आगे बढ़ाते हुए इसके एक नए टॉपिक Group थ्योरी की पार्ट को लेकर के Group एंड इट्स प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करेंगे। यानी हमारा जो आज का टॉपिक रहने वाला है वो ये है Group एंड इट्स प्रॉपर्टीज़। क्या होता है Group और इसकी गुणधर्म क्या-क्या है, इन सब चीज़ों के बारे में आज हम यहाँ पर क्या करेंगे, जानकारी प्राप्त करेंगे। Group and group, group and its properties. सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि ये हमारे एब्स्ट्रैक्ट एल्जेब्रा का पार्ट है। एब्स्ट्रैक्ट एल्जेब्रा का पार्ट होने के कारण सबसे पहले हमें एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर को समझना होगा कि बीजीय संरचना क्या होती है, इसका निर्माण कैसे होता है और इसका हमारे आगे क्या उपयोग होगा। तो सबसे पहले जब हम हमारी बुक शुरू करेंगे एब्स्ट्रैक्ट एल्जेब्रा, जो कि हम कर रहे हैं अपने Group एंड इट्स प्रॉपर्टी के टॉपिक के साथ, तो एब्स्ट्रैक्ट एल्जेब्रा जब हम शुरू करते हैं तो इसमें सबसे पहले हमें पढ़ना होगा एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर। क्या पढ़ना होगा हमें सबसे पहले? Algebraic structure. Algebraic structure के बारे में हम पढ़ेंगे, यानी बीजीय संरचना क्या होती है, क्या होती है बीजीय संरचना, उसको किस प्रकार से हमें यूज लेना है और उसका हमारे इस बुक में क्या उपयोग है, इसके बारे में हम क्या करेंगे, जानकारी प्राप्त करेंगे। बीजीय जो संरचना होती है वो कुछ इस प्रकार से होती है कि आपके पास में एक सेट है। सेट से आप सभी परिचित होंगे और मैंने पिछली क्लास में आपको बताया था कि आपको अपने नंबर थ्योरी के बारे में पूरी जानकारी करके रखनी है, तो आप अपना बेस बना करके क्लियर करके रिवीजन कर करके बैठे होंगे आज। तो सबसे पहले मैं यहाँ बता रही हूँ कि आपको अपने इस टॉपिक में एक अरिक्त समुच्चय लेना है। अरिक्त समुच्चय में क्या होता है कि अरिक्त समुच्चय यानी उसमें कोई ना कोई एलिमेंट होना चाहिए। अगर उसमें कोई भी एलिमेंट नहीं होता है तो उसे हम बोलते हैं एम्प्टी सेट, यानी रिक्त समुच्चय। और जब भी कभी उसमें एक या एक से अधिक कितने भी पद आ जाते हैं तो वो हमारा कैसा समुच्चय हो जाता है, अरिक्त समुच्चय यानी नॉन एम्प्टी सेट हो जाता है। तो यहाँ पे सबसे पहले बीजीय संरचना के लिए आपको एक अरिक्त समुच्चय लेना होगा। क्या लेना होगा? अरिक्त समुच्चय, यानी अंग्रेजी में हम इसे बोलते हैं non empty set, non empty सेट। सबसे पहले आपको एक अरिक्त समुच्चय नॉन एम्प्टी सेट लेना है। इस सेट को लेने के बाद में आपको उस पर कोई एक बाइनरी ऑपरेशन ऑपरेट करवाना है। यहाँ बाइनरी ऑपरेशन को इस निशान द्वारा क्या किया जाएगा, व्यक्त किया जाएगा। आपको उस अरिक्त समुच्चय पर एक बाइनरी ऑपरेशन सब ऐड करवाना है। बाइनरी ऑपरेशन में आपके पास क्या होता है, जैसे मैं उदाहरण के तौर पे आपको बताऊं, प्लस हो सकता है, माइनस हो सकता है, मल्टीपल हो सकता है, डिवाइड हो सकता है, यानी जोड़ बाकी गुणा भाग, इस प्रकार की कोई भी आप द्विआधारी संक्रिया, बाइनरी ऑपरेशन को अपन हिंदी में बोलते हैं द्विआधारी संक्रिया, द्विआधारी संक्रिया, और उस पर इस बाइनरी ऑपरेशन को ऑपरेट करवाना है तथा जो भी आपको कुछ अभीष्ट निर्देश दिए जाएं उन निर्देशों को फॉलो करते हुए जो आप एक संरचना का निर्माण करते हैं उस संरचना को हम बीजीय संरचना के नाम से जानते हैं। क्या आपको मैंने सबसे पहले बीजीय संरचना यानी इस बुक की शुरुआत की जानकारी दी है कि हम नाम ही आपको समझ में आ रहा है abstract algebra, algebra, abstract algebra, यानी सबसे पहले हम एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर यानी बीजीय संरचना के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो सबसे पहले संरचना हमें पता होनी चाहिए। इस संरचना में मैंने आपको क्या बताया कि आपके पास कोई एक नॉन एम्प्टी सेट होना चाहिए। उस नॉन एम्प्टी सेट को लेकर के जब आप उस पर कोई एक बाइनरी ऑपरेशन यानी द्विआधारी संक्रिया ऑपरेट करवाते हैं। अब द्विआधारी संक्रिया में आपके पास प्लस माइनस गुणा और भाग ये कोई से भी हो सकते हैं। जब इन द्विआधारी संक्रिया को आप उसमें ऑपरेट करवाते हैं तो ऑपरेशन के बाद या जो आपको टर्म्स एंड कंडीशन दी जाती हैं उन टर्म्स एंड कंडीशन को फॉलो करते हुए जब आप इसको हल करते हैं तो बनने वाली जो आपके पास संरचना होती है उस संरचना को हम किस नाम से जानते हैं, बीजीय संरचना के नाम से जानते हैं। चलिए इस बीजीय संरचना को आगे लेते हुए हम अपने नए टॉपिक पर जाते हैं, नए बिंदु पर जाते हैं। नया जो बिंदु है वो हमारे इस टॉपिक से रिलेटेड है। हमारा टॉपिक आपको नजर आ रहा है Group एंड इट्स प्रॉपर्टीज। अब हम बात करेंगे ग्रुपॉइड। किसके बारे में बात करेंगे? ग्रुपॉइड। ग्रुपॉइड को अपन हिंदी में बोलते हैं समूहाभ। ध्यान दीजिएगा बच्चों, मैं आपको धीरे धीरे और स्लोली पढ़ा रही हूँ क्योंकि ये आपके लिए एकदम नई बुक है। आपको पहले शुरुआत में इसकी क्या करनी होगी, जानकारी प्राप्त करनी होगी, तो जिससे आपको ये आराम से समझ में आने लग जाए। तो अब हम बात कर रहे हैं ग्रुपॉइड। ग्रुपॉइड यानी समूहाभ, हिंदी में इसे बोलेंगे समूहाभ, ठीक है। ग्रुपॉइड के बारे में जानकारी करेंगे या फिर इसको बोलते हैं बाइनरी ऑपरेशन। क्या बोलते हैं? बाइनरी एल्जेब्रा। इस नाम से भी इसको जानते हैं, बाइनरी एल्जेब्रा। तो आप दूसरा इसका नाम क्या ले सकते हैं, बाइनरी एल्जेब्रा। अब इसमें क्या होगा, अभी आपने एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर बनाना सीखा था, अब उस एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर को लेकर के आगे इसमें हम काम करते हैं। सबसे पहले हमने एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर के बारे में बात की थी। उस एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर को व्यक्त करने का तरीका होता है, मान लीजिए कि कोई एक जी आपका नॉन एम्प्टी सेट था और इस पर आपने एक स्टार संक्रिया यानी बाइनरी ऑपरेशन ऑपरेट करवाया, तो इस प्रकार से ये जो बनने वाली स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर आपके जानी जाती है बीजीय स्ट्रक्चर या एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर के नाम से जानी जाती है। इसको नोटेशन करने का तरीका इस प्रकार से होता है। ध्यान आ गया सभी को। सबसे पहले आपको एक क्या लेना है, एक नॉन एम्प्टी सेट लेना है। इस नॉन एम्प्टी सेट में कोई एक बाइनरी ऑपरेशन यानी स्टार ऑपरेट करवाना है। जैसे ही आप इस नॉन एम्प्टी सेट में ये एक स्टार ऑपरेट करवाते हैं तो इस प्रकार की जो आपके पास संरचना बन करके आती है उसे बोलते हैं बीजीय संरचना। अब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं ग्रुपॉइड की, यानी ग्रुपॉइड के बारे में हम क्या करते हैं, बात करते हैं। ग्रुपॉइड में आपको क्या करना होगा, समूह में आपको क्या करना होगा। सबसे पहले आपको एक बीजीय संरचना लेनी होगी जो कि बाइनरी ऑपरेशन को फॉलो कर रही हो। बीजीय संरचना है तो अपने आप वो बाइनरी ऑपरेशन को क्या करेगी, फॉलो करेगी। यानी एक हमने बीजीय संरचना ली जो कि बाइनरी ऑपरेशन को फॉलो कर रही है तथा उसमें यदि वो आपकी संरचना अगर क्लोज्ड आती है, कैसी निकल करके आती है, क्लोज्ड। क्लोज्ड को हम हिंदी में बोलते हैं संवृत। क्या बोलते हैं, संवृत। तो जब आप एक बाइनरी ऑपरेशन बीजीय संरचना लेंगे, उस बीजीय संरचना में एक बाइनरी ऑपरेट बाइनरी ऑपरेशन लगाएंगे और ये जब बाइनरी ऑपरेशन लगाने के बाद आपके पास जो हल निकल करके आए वो अगर क्लोज्ड हो, कैसा हो, क्लोज्ड हो या संवृत हो, तो क्लोज्ड या संवृत होने पर जो आपके पास निर्माण होता है उस निर्माण को हम बोलते हैं समूहाभ या ग्रुपॉइड। क्या, समूहाभ या ग्रुपॉइड नाम से जानते हैं। आपको इसमें क्या करना है, एक अरिक्त समुच्चय जी लेना है जो कि द्विआधारी संक्रिया यानी बाइनरी ऑपरेशन को फॉलो कर रहा हो। इस जी को बाइनरी ऑपरेशन स्टार से फॉलो करवाते हुए एक बीजीय संरचना बनाई जाती है। इस बीजी इस बीजीय संरचना को जब हम फॉलो करवाते हैं, अगर ये बीजीय संरचना क्लोज्ड आती है, संवृत आती है, तो ये आपके क्या कहलाता है, ग्रुपॉइड या समूहाभ कहलाता है। इस समूहाभ को हम एक दूसरे नाम से भी जानते हैं, कल्प Group. इसका दूसरा नाम क्या है, कल्प Group. Group को हम हिंदी में बोलते हैं समूह, Group को हम हिंदी में बोलेंगे समूह, ठीक है। तो जब इसमें हम इसका दूसरा नाम, इसका दूसरा नाम क्या है, कल्प Group. कल्प Group को अपन बोलेंगे क्वेजी Group.
क्या बोलेंगे? क्वेजी Group. ठीक है, तो इस ग्रुपॉइड को हम दूसरे नाम से भी जानते हैं और इसका ये दूसरा नाम क्या है? Quasi group. अब सबसे पहले ग्रुपॉइड को समझने के लिए इस आपने इसकी परिभाषा तो जान ली, अब इस परिभाषा को आगे समझने के लिए कि कैसे इसको हल किया जाता है, कैसे इस परिभाषा को ऑपरेट किया जाता है, इस चीज़ को जानकारी प्राप्त करने के लिए हम यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने आपको कहा था कि आपको अपने नंबर सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बना करके बैठना है, तो आज अपने आप आपने नंबर सिस्टम को ध्यान करके रखा होगा। तो मैं यहाँ पर बात करने वाली हूँ नेचुरल नंबर की। तो नेचुरल नंबर करते हैं। नेचुरल नंबर आप सभी को पता है, बताओ कहाँ से शुरू होते हैं? नेचुरल नंबर हमारे शुरू होते हैं one two three and so on. ठीक है, तो एक मैंने non empty set natural number का एक सेट लिया। इस सेट को लेने के बाद मैं इसमें से कोई दो एलिमेंट ले लेती हूँ, कोई से भी दो एलिमेंट ले लेती हूँ। मान लीजिए मैंने तीन और चार इस नेचुरल नंबर के एलिमेंट ले लिए। अब मैं इन नेचुरल नंबर के एलिमेंट्स पर बाइनरी ऑपरेशन लगाऊंगी और बाइनरी ऑपरेशन लगाने के बाद ये देखूंगी कि क्या ये ग्रुपॉइड बनने लायक है या नहीं, क्या ये संक्रिया को फॉलो करता है या नहीं। इन सब चीज़ों के बारे में मैं आपको क्या करूंगी, जानकारी दूंगी। जैसे ही आपने तीन और चार नंबर लिया है जो कि नेचुरल नंबर को बिलोंग कर रहा है, इस तीन और चार को लेने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले हम बाइनरी ऑपरेशन में अपने प्लस को लगाते हैं। तो सबसे पहले मैंने थ्री प्लस फोर किया, कितना आता है? सात। ये सात जो आता है क्या वो इस नेचुरल नंबर में बिलोंग करता है? जी बिल्कुल सही कहा, बिलोंग करता है। तो जब ये इस नेचुरल नंबर में बिलोंग करता है तो ये क्या है, प्लस की संक्रिया को फॉलो कर रहा है, यानी नेचुरल नंबर यहाँ पर प्लस ऑपरेशन के लिए, मैं किस ऑपरेशन की बात कर रही हूँ, प्लस ऑपरेशन, यानी बाइनरी ऑपरेशन मैंने अभी आपको बताए थे, उस बाइनरी ऑपरेशन में मैं किस ऑपरेशन की बात कर रही हूँ, प्लस ऑपरेशन की बात कर रही हूँ। यानी ये नेचुरल नंबर इस प्लस ऑपरेशन को क्या करता है, फॉलो करता है। उसके बाद में जब हम आगे चलते हैं, आगे चलेंगे तो हम देखेंगे, मैं इस पे दूसरा ऑपरेशन लगाती हूँ मल्टीपल का, तो थ्री इंटू फोर करती हूँ तो आपके पास कितना निकल करके आता है, बारह। बताइए क्या ये नेचुरल नंबर में बिलोंग करता है या नहीं करता? जी बिल्कुल सही कहा, ये बारह भी क्या है, इस नेचुरल नंबर में बिलोंग करता है। तो ये भी क्या करता है, मल्टीपल भी आपके क्या कर रहा है, बने बाइनरी ऑपरेशन को क्या कर रहा है, फॉलो कर रहा है। ठीक है, इसी प्रकार मैं सब्सट्रैक्शन लगाती हूँ। सब्सट्रैक्शन लगाऊंगी तो मेरे पास क्या होगा, थ्री माइनस फोर, अरे क्या आ गया मेरे पास, माइनस का वन। बताइए क्या ये नेचुरल नंबर में बिलोंग कर रहा है? ध्यान दीजिए कहाँ से शुरू हुआ हमारा natural number, one two three, minus one तो इसमें आया ही नहीं, ये नेचुरल नंबर का एलिमेंट नहीं है। तो ये माइनस जो है वो नेचुरल नंबर यानी माइनस का बाइनरी ऑपरेशन नेचुरल नंबर को बिलोंग नहीं कर रहा। अब इसी प्रकार से अगर मैं थ्री को फोर से डिवाइड कर दूं, मैं क्या करूं, थ्री डिवाइडेड बाई फोर, तो आने वाला जो आंसर होगा क्या वो नेचुरल नंबर को बिलोंग करेगा? जी बिल्कुल नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि जो आने वाला नंबर होगा वो इसमें उपलब्ध नहीं है। तो आप इसको समझ सके होंगे कि जैसे ही मैंने इनमें बाइनरी ऑपरेशंस लगा लगा करके देखे तो मुझे पता चला कि कौन सी संक्रिया इसको फॉलो कर रही है और कौन सी संक्रिया इसको फॉलो नहीं कर रही। तो इसकी जानकारी आपको क्या कर रही, आपको क्या हो रही होगी, पता चल रही होगी। तो यहाँ पर हमने इसी की यही परिभाषा पढ़ी थी। उस परिभाषा को पढ़ते हुए हमने क्या पढ़ा था, एक बार रिवीजन ले लेते हैं। हमने इसकी परिभाषा में पढ़ा था कि एक अरिक्त समुच्चय लेना है। एग्जाम्पल में मैंने एज it is जो परिभाषा में कहा गया वैसा एक अरिक्त समुच्चय एन लिया। उसके बाद में उन्होंने कहा कि उस पर कोई ना कोई बाइनरी ऑपरेशन लगाना है, तो मैंने उन पे बाइनरी ऑपरेशन लगाए, एक बार प्लस लगाया, एक बार मल्टीपल लगाया, एक बार माइनस लगाया और एक बार डिवाइड लगाया। उसके बाद में परिभाषा में ये कहा गया था कि अगर ऑपरेशन लगाने के बाद जो आंसर निकल करके आता है वो आपके इस लिए गए सेट में विद्यमान हो तो वह उस सेट के लिए क्लोज्ड होता है। तो अगर आपका आंसर क्लोज्ड निकल करके आएगा तब तो ये ग्रुपॉइड यानी समूहाभ होगा, और अगर ये क्लोज्ड नहीं निकल करके आएगा तो ये समूहाभ नहीं होगा। तो हम यहाँ क्या बता सकते हैं कि प्लस के लिए तो ये सेवन आया, जो कि सेवन या अन्य कोई संख्या लेते तो आपके ये मान चेंज आते, तो ये मान तो आपके कैसे हैं, इसमें बिलोंग कर रहे हैं, यानी प्लस के लिए तो नेचुरल नंबर क्या कर रहा है, तो इस बाइनरी ऑपरेशन को फॉलो कर रहा है। क्रॉस के लिए देखा यानी मल्टीप्लाई के लिए देखा तो मल्टीप्लाई के लिए भी ये क्या कर रहा है, ऑपरेट ऑपरेशन को फॉलो कर रहा है। माइनस में ये फॉलो नहीं कर रहा और डिवाइड में भी ये फॉलो नहीं कर रहा। तो हम क्या कह सकते हैं, नेचुरल नंबर प्लस के लिए और क्रॉस के लिए कैसा है, ग्रुपॉइड है, जबकि माइनस के लिए और डिवाइडेशन के लिए ग्रुपॉइड नहीं है। तो बच्चों इस एक एग्जाम्पल से आपको यहाँ पर क्लैरिफिकेशन पता चला होगा। इसको और क्लियर करते हुए मैं आपके सामने एक और एग्जाम्पल लिखती हूँ जिससे आपके पास ये चीज़ बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। अब इसका मैं दूसरा एग्जाम्पल लिखती हूँ। दूसरा एग्जाम्पल जब हम लेंगे तो वो कुछ इस प्रकार से होगा।
दूसरे एग्जाम्पल में जैसे मान लीजिए आप एक इंटीजर ले लीजिए। इंटीजर तो आप सभी जानते हैं, मैंने आपको पहले ही कहा था कि इस वीडियो को देखने से पहले आपको अपना काम करना है, आपको अपना पिछला बेस अच्छा बनाना है। तो आप पढ़ के ही आए होंगे क्या होते हैं इंटीजर, क्या होते हैं नेचुरल नंबर, क्या होते हैं रियल नंबर, इन सब चीज़ों की जानकारी तो आपको पहले से होगी। तो चलिए, जब हम इसमें एक इंटीजर लेते हैं तो इंटीजर में हमारे कौन सा सेट बनता है, कुछ इस प्रकार से बनेंगे, जैसे माइनस का टू, माइनस का one, zero, one, two, three and so on, इस प्रकार के सेट होंगे। ठीक है, तो हमने यहाँ पर एक इंटीजर का सेट लिया। अब इंटीजर में मैं कोई से भी दो एलिमेंट उठाती हूँ और उन दो एलिमेंट आप दो तीन जितने चाहें उतने एलिमेंट उठा सकते हैं। उनको एलिमेंट्स को लेने के बाद आपको क्या करना है, आपको अपने इसमें बाइनरी ऑपरेशंस को क्या करवाना है, फॉलो करवाना है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक तो ले लिया माइनस का दो, दूसरा मैं ले लेती हूँ तीन। ये दो एलिमेंट्स लिए जो कि किसके हैं, जेड के हैं, यानी इंटीजर के हैं। अब वही बात मैं इसमें बाइनरी ऑपरेशन फॉलो करवाती हूँ। तो मैं जब भी इसमें बाइनरी ऑपरेशन फॉलो करवाऊंगी तो आप देखेंगे, सबसे पहले मैं प्लस को ऑपरेट करवा रही हूँ। मैं कौन सी संक्रिया को ऑपरेट करवा रही हूँ, प्लस को। तो माइनस का दो प्लस का तीन, तो आपके पास कितना आता है, वन। क्या ये जेड का एलिमेंट है? जी बिल्कुल, ये जेड का एलिमेंट है। इसी प्रकार जब हम इसमें क्या करवाते हैं, माइनस ऑपरेट करवाते हैं, माइनस का दो माइनस का तीन, तो आपके पास कितना आता है, माइनस का पाँच। तो बताइए क्या ये जेड का एलिमेंट है? जी सही कहा, ये जेड का एलिमेंट है। अब इसी प्रकार मैं इसको मल्टीप्लाई करवाती हूँ, तो माइनस का दो गुणा तीन, तो माइनस का सिक्स। बोलिए क्या ये जेड का एलिमेंट है? जी बिल्कुल, ये भी z का एलिमेंट है। अब मैं इसमें डिवाइडेशन लगाती हूँ, माइनस का दो बाई डिवाइडेड बाई थ्री, तो आपके पास जो आंसर निकल करके आता है, क्या वो z का एलिमेंट है? बिल्कुल नहीं है, तो वो z का एलिमेंट नहीं है। तो हम यहाँ पर आराम से देख पा रहे हैं कि हमने जब z लिया तो z में क्या हुआ, प्लस माइनस क्रॉस, इन सभी ने तो क्या किया, यहाँ पर इस बाइनरी ऑपरेशन को क्या किया, फॉलो किया, जबकि डिवाइड ने इस बाइनरी ऑपरेशन को फॉलो नहीं किया। तो हम यहाँ पर अच्छे से कह सकते हैं कि जो इंटीजर होते हैं वो प्लस के लिए ग्रुपॉइड होते हैं, जो इंटीजर होते हैं वो माइनस के लिए भी ग्रुपॉइड होते हैं, और जो इंटीजर होते हैं वो क्रॉस के लिए भी ग्रुपॉइड होते हैं, और जो इंटीजर होते हैं वो डिवाइडेशन के लिए ग्रुपॉइड नहीं होते हैं। तो चलिए, ये हमारे पास इस टॉपिक इस टॉपिक की डेफिनेशन थी। इसको मैंने दो एग्जांपल्स के थ्रू आउट आपको क्लियरिफाई किया। अब मुझे पता है आपको अच्छे से समझ में आया होगा।
तो फ्रेंड्स, आपको इसके आगे के ऑपरेशंस लगाने हैं, उनको हल करना है। इस वीडियो में आज के लिए इतना ही। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इस चैनल को लाइक, कमेंट और शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलेंगे एक नए टॉपिक में, तब तक के लिए नमस्कार।